राधे राधे, जय श्री कृष्णा। कैसे हैं भक्तों आप सब? I hope सभी अच्छे होंगे। मैं संगीता शर्मा Bhakti Bhajan Riya के चैनल में आप सभी का स्वागत करती हूँ। तो भक्तों, जो आज की वीडियो है, राधा रानी की छठी कब है, पंद्रह तारीख की है या फिर सोलह तारीख की है, और राधा रानी की छठी पे हमें पूजा कब करनी है, कितने बजे करनी है, तो आज की वीडियो में मैं आप आज की वीडियो में आपको मैं यही दिखाऊंगी राधा रानी की हमें छठी पे पूजा कैसे करनी है। तो सबसे पहले मैं बता दूं, राधा रानी की छठी है सोलह तारीख की, और राधा रानी को उस दिन आपको पंचामृत से या फिर कच्चे दूध से स्नान कराना है। तो सबसे पहले मैं बता दूं, राधा रानी को आपको स्नान कितने बजे कराना है, मॉर्निंग में कराना है या फिर शाम को कराना है, क्योंकि छठी की जो पूजा होती है शाम के टाइम होती है। तो आप राधा रानी को स्नान तो आप सुबह ही कर दें और इनको तैयार भी आप सुबह ही कर लें। और जो भी ड्रेस पहनानी है आपको, येलो या फिर ब्लू, दोनों में से आप कोई भी कलर पहना सकते हो, क्योंकि हमारी राधा का राधा रानी का जो फेवरेट कलर है ब्लू है। तो आप मॉर्निंग में राधा रानी को कर सकते हो तैयार। और सुबह आप कोई भी भोग लगा सकते हो, दूध का, स्वीट का या फिर ड्राई फ्रूट का कोई भी भोग लगा सकते हो, खाने का भी लगा सकते हो। खाना होना चाहिए सात्विक। अब मैं आपको शाम की पूजा दिखाऊंगी, छठी की हमें शाम की पूजा कैसे करनी है। तो राधा रानी को या तो आप चौकी पे बिठा सकते हो या फिर अपने मंदिर में भी आप ये पूजा कर सकते हो। अगर आपके पास राधा रानी नहीं है तो लड्डू गोपाल जी को भी आप राधा रानी का रूप दे सकते हो, उनको चुन्नी वगैरह उड़ा के श्रृंगार कर सकते हो, या फिर युगल सरकार है तो उनकी भी आप पूजा कर सकते हो। और आपके पास जैसे विग्रह नहीं है युगल सरकार का या फिर लड्डू गोपाल जी भी नहीं है, राधा रानी नहीं है, तो आप एक फ़ोटो भी ले सकते हो जिसमें राधा रानी भी हो और हमारे कृष्ण भगवान भी हो। तो अभी हम पूजा करेंगे। तो राधा रानी को मैंने चौकी पे बिठा लिया तैयार करके। तो अभी मैं इनको करूँगी सबसे पहले तिलक। राधा रानी को रोली से लगाऊंगी और लड्डू गोपाल जी को लगाऊंगी चंदन का तिलक। तो अभी मैंने तिलक लगा दिया है और अब मैं इनको माला और फूल पहना दूंगी। और हो सके तो कमल का फूल ले आए, अगर कमल का फूल ना मिले तो आप गुलाब का भी ले सकते हो, माला तो आप कोई भी ले सकते हो पहनाने के लिए राधा रानी और लड्डू गोपाल जी को। तो अभी मैं पहना दूंगी माला बिहारी जी को और राधा रानी को। अगर गाय माता है तो साथ में आप गाय माता भी रख लें। तो अभी माला तो पहना दी है, गाय माता के पास भी रख देंगे हम फूल। और अब राधा रानी के पास रख देंगे कमल का फूल, चाहे तो आप गुलाब का भी रख सकते हो। तो मैं ये राधा रानी के पास कमल का फूल रख दूंगी। और अब कर लेंगे आरती की थाली तैयार। तो ये मैंने आरती की थाली कर लिया तैयार, तो यहाँ पर रख दूंगी मैं आरती की थाली अभी।
और अब रखेंगे पास में भोग। तो भक्तों छठी पे कड़ी चावल का भोग लगता है और राधा रानी की फेवरेट सब्जी जो है अरबी है, तो अरबी का भी भोग लगाएं। तो अभी मैं ड्राई फ्रूट का और लगाऊंगी खीर का भोग। तो राधा रानी को खीर भी पसंद है, तो खीर का और फ्रूट में आप चीकू और आलू बुखारे का भोग अपनी राधा रानी को लगा सकते हो। उसके अलावा आप कोई भी फ्रूट या फिर कोई भी भोग लगा सकते हो। और अभी एक ग्लास में रख देंगे जल और अभी हम ले लेंगे एक चम्मच जिसमें हम काजल बना लेंगे इस तरीके से और अपनी राधा रानी को लगाएंगे छठी पे काजल। और अगर आपके पास नज़रिए नहीं है तो राधा रानी के लिए आप नज़रिए लेके आएँ और उनको छठी पे नज़रिए ज़रूर से पहनाएं। तो अभी मैं पहले काजल बना लेती हूँ, फिर राधा रानी को काजल लगाऊंगी। तो ये बन गया है काजल और हल्का सा हम इसमें घी का या फिर सरसों के तेल का हाथ लगा के बिल्कुल हल्के से इसको इस तरीके से लगा लेंगे और राधा रानी को लगाएंगे काजल। तो दोनों आंखों में हम काजल लगा देंगे, कान के पीछे और पैरों के नीचे भी लगा देंगे और साथ में बिहारी जी हैं तो हम उनके भी लगा देंगे काजल। तो अभी हमने काजल लगा दिया राधा रानी को और बिहारी जी को। अब रख देंगे राधा रानी के पास न्योछावर। तो आप कुछ भी न्योछावर रख सकते हो उनके लिए, उनके लिए उससे कोई भी गिफ्ट ला सकते हो, न्योछावर जरूर करनी है। और अभी करेंगे राधा रानी की पहले आरती। आरती भान दुलारी की, किसी बरसाने वाली की। आरती भान दुलारी की, किसी बरसाने वाली की। आरती कर लिया। आरती थोड़ा सा जल ले लेंगे हाथ में और आरती कर लेंगे ठंडी। आरती ठंडी करने के बाद देंगे राधा रानी को, बिहारी जी को आरती और खुद भी हम आरती ले लेंगे। और भक्तों छठी पे राधा रानी को, राधा रानी की आपको नज़र भी उतारनी है तो आप राई और नमक ले लें, उससे राधा रानी के ऊपर सात बार फेर के कपूर में डाल सकते हो। तो राधा रानी की आप नज़र जरूर उतारे छठी पे। और उसके बाद हमें राधा रानी को छठी पे झूला भी झुलाना है, जैसे हमने लड्डू गोपाल जी को छठी पे झूला झुलाया था, इस तरीके से राधा रानी को भी झुलाना है। झूला झुलाते में आप कोई भी भजन गा सकते हो और वैसे भी आप भजन कीर्तन कर सकते हो राधा रानी की छठी पे। तो भक्तों यही है आज की वीडियो। अगर आज की वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट कर देना। राधे राधे, जय श्री कृष्णा। मिलेंगे आपसे दूसरी वीडियो में। राधे राधे।